नमस्कार, स्वराज एक्सप्रेस देख रहे हैं आप। मैं हूँ आपके साथ रितिका शर्मा। आइए इस बुलेटिन की शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ। चीन के मुद्दे पर कांग्रेस ने एक बार फिर सरकार को घेरा। सुरजेवाला ने कहा, एलएसी पर चीन कर रहा है निर्माण, मोदी सरकार बताए कब्जा छुड़ाने की क्या है नीति। Rajasthan में बागी विधायकों की याचिका पर सोमवार सुबह 10 बजे होगी सुनवाई। सूत्रों से खबर, विधानसभा का विशेष सत्र बुलाने की तैयारी में सरकार। ऑडियो क्लिप मामले में कांग्रेस ने की केंद्रीय मंत्री गजेंद्र शेखावत से इस्तीफे की मांग। राहुल गांधी का केंद्र सरकार पर निशाना, ट्वीट करके कहा, बीजेपी ने झूठ को दे दिया संस्थागत रूप। कोरोना के आंकड़ों, चीन और जीडीपी पर देश को गुमराह कर रही है बीजेपी सरकार, देश को चुकानी पड़ेगी कीमत। पूर्व सीएम कमलनाथ का शिवराज सरकार को चेतावनी, आपको बता दें गुना और सागर के पीड़ितों को मिले इंसाफ, बोले नहीं तो कांग्रेस चुप बैठने वाली नहीं। और असम समेत देश के कई राज्यों में बाढ़ का कहर, असम में 35 लाख लोग प्रभावित, बारिश और बाढ़ से बदहाल हुआ उत्तर बिहार। तो Rajasthan में सियासी उठापटक के बीच सोमवार का दिन बेहद अहम है। सोमवार को हाईकोर्ट में स्पीकर के नोटिस को लेकर दायर कांग्रेस के बागी विधायकों की याचिका पर सुनवाई है। सोमवार यानी 20 जुलाई को सुबह 10 बजे दोबारा सुनवाई होगी। गुरुवार को बागी विधायकों की ओर से सीनियर एडवोकेट हरीश साल्वे ने अपनी दलीलें रखी थी। उन्होंने कोर्ट में कहा कि पायलट गुट ने दल बदल कानून का उल्लंघन नहीं किया है, ऐसे में स्पीकर को नोटिस देने का अधिकार नहीं है। वहीं स्पीकर की ओर सीनियर लीडर सीनियर वकील माफ कीजिएगा अभिषेक मनु सिंघवी पेश हुए, जिसमें उन्होंने याचिका को तत्काल खारिज करने की अपील की, जिसके बाद हाईकोर्ट ने 20 जुलाई सुबह 10 बजे तक मामले पर सुनवाई टाल दी थी। और वहीं Rajasthan में जारी सियासी उठापटक के बीच विधानसभा का विशेष सत्र बुलाने की तैयारी चल रही है। सूत्रों के हवाले से खबर है कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत सदन में अपनी ताकत दिखाने के लिए अगले हफ्ते विधानसभा का सत्र बुला सकते हैं। बताया जा रहा है कि Rajasthan हाई कोर्ट द्वारा बागी विधायकों की याचिका पर फैसला आने के बाद सरकार विशेष सत्र बुलाएगी। स्पीकर ने पायलट खेमे के विधायकों को अयोग्य ठहराने के संबंध में नोटिस जारी किया था। इस नोटिस को बागी विधायकों ने हाई कोर्ट में चुनौती दी है, जिस पर सोमवार को सुनवाई है। और इससे पहले सीएम अशोक गहलोत ने शनिवार को राज्यपाल कलराज मिश्र से मुलाकात की थी और बताया जा रहा है कि इसमें विशेष सत्र को लेकर चर्चा हुई है। यदि ऐसा होता है तो इससे सचिन पायलट गुट की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं और दरअसल पार्टी फ्लोर टेस्ट के लिए व्हिप जारी करेगी और नियमों के अनुसार उसका उल्लंघन करने पर विधायकों के अयोग्य घोषित किया जा सकता है। यहां यह भी बता दें कि सीएम अशोक गहलोत लगातार 109 विधायकों की समर्थन की बात कर रहे हैं। वहीं दूसरी ओर सचिन पायलट के समर्थक विधायक लगातार उनका साथ छोड़ रहे हैं।
कांग्रेस पार्टी के पास बहुमत है और कांग्रेस पार्टी के बहुमत को आज Rajasthan में भारतीय जनता पार्टी के जो विधानसभा में नेतागण हैं, राठौड़ जी, और जो उनके Rajasthan में भाजपा अध्यक्ष हैं पूनिया जी, दोनों ने स्वीकारा है। दोनों अब पीछे हटकर ये कह रहे हैं कि भाजपा तो राष्ट्रपति शासन की मांग ही नहीं कर रही।
और वहीं Rajasthan में फोन टैपिंग को लेकर गरमाई सियासत के बीच कांग्रेस नेता अजय माकन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बीजेपी पर जमकर निशाना साधा है। अजय माकन ने बीजेपी पर लोकतंत्र की हत्या का आरोप लगाया। माकन ने केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत से इस्तीफे की मांग करते हुए कहा कि ऑडियो क्लिप केस में गजेंद्र सिंह शेखावत के खिलाफ जाँच चल रही है। अगर वो केंद्रीय मंत्री बने रहे तो जाँच प्रभावित होगी, इसीलिए उनका इस्तीफा होना चाहिए।
किसी भी प्रदेश में या हमारे देश में जब लोकतांत्रिक तरीके से चुनी हुई सरकार को धन बल का उपयोग करके उसको गिराने की कोशिश करी जाए तो मैं समझता हूँ कि इससे बड़ी लोकतंत्र की हत्या नहीं हो सकती। जब उनकी आवाज जो कि सब लोग जानते हैं, पहचानते हैं, उन लोगों ने भी रिकॉग्नाइज कर ली, तो क्या ये औचित्य है? क्या औचित्य है कि वो अभी भी केंद्र सरकार के अंदर मंत्री पद पे बने हुए हैं? क्या उनको अधिकार है कि अभी भी वो केंद्र सरकार के मंत्री पद पे बने रहें? कांग्रेस पार्टी इसलिए ये मांग करती है कि गजेंद्र सिंह जी शेखावत को या तो इस्तीफा देना चाहिए या उनको तुरंत प्रभाव से हटा दिया जाना चाहिए ताकि वो इन्वेस्टिगेशन के अंदर हस्तक्षेप ना कर सकें।
और वहीं Rajasthan में सियासी संकट के बीच कांग्रेस विधायक सुर से सुर मिलाकर अंताक्षरी खेलते नजर आ रहे हैं। विधायकों के संग प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे भी हम होंगे कामयाब गाने पर सुर साधते नजर आए। होटल में मशहूर गानों पर मंत्री और विधायकों की सुर साधना का ये वीडियो जमकर वायरल हो रहा है। बता दें कि सियासी तनातनी के बीच कांग्रेस विधायकों की बाड़ाबंदी जयपुर के होटल फेयरमोंट में की गई है। बढ़ते हैं आगे। Rajasthan में जारी सियासी खींचतान के बीच केंद्रीय गृह मंत्रालय ने फोन टैपिंग मामले में राज्य के प्रमुख सचिव से रिपोर्ट मांगी है। सूत्रों के मुताबिक गृह मंत्रालय लीक हुई ऑडियो सीडी की जाँच पर नजर रखे हुए है और इस सीडी की जाँच Rajasthan एसओजी कर रही है। बीजेपी ने फोन टैपिंग को निजता का हनन बताया है। वहीं कांग्रेस ने आरोप लगाया है कि ऑडियो Rajasthan में गहलोत सरकार को गिराने के लिए संजय जैन के साथ भंवरलाल शर्मा की बातचीत का है और इस बातचीत में 30 विधायकों के खरीद फरोख्त का जिक्र है। इस ऑडियो क्लिप को लेकर Rajasthan एसओजी ने दो एफआईआर दर्ज की हैं और इस मामले में गजेंद्र सिंह, भंवरलाल शर्मा और संजय जैन को आरोपी बनाया गया है।
ऑडियो क्लिप की जाँच को लेकर Rajasthan एसओजी की टीम मानेसर के उस होटल में भी पहुँची थी, जहाँ कांग्रेस के बागी विधायकों के होने की बात कही जा रही थी, लेकिन एसओजी टीम को बागी नहीं मिले थे। Rajasthan मामले में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता अभिषेक मनु सिंघवी ने बीजेपी के रुख पर कई सवाल खड़े किए हैं। सिंघवी ने टेप कांड की सीबीआई जाँच की मांग और केंद्रीय गृह मंत्रालय की ओर से रिपोर्ट तलब किए जाने पर सवालिया निशान लगाए हैं। कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता अभिषेक मनु सिंघवी ने लिखा कि हॉर्स ट्रेडिंग और सरकार गिराने के गंभीर आरोप लगे हैं। इसमें Rajasthan के विधायकों के साथ केंद्रीय मंत्री भी शामिल बताए जा रहे हैं। पुलिस की जाँच चल रही है और एफआईआर भी दर्ज की जा चुकी है और इसमें रुकावट डालने के लिए बीजेपी ने अपनी सुविधा के अनुसार सीबीआई जाँच की मांग की है। केंद्रीय गृह मंत्रालय भी सामने आ गया है। क्या मामले में क्लीन चिट देने के लिए जाँच सीबीआई को दे दी जाएगी? इसी के साथ कांग्रेस के वरिष्ठ नेता कपिल सिब्बल ने दल बदलने वाले सभी जनप्रतिनिधियों के पाँच साल तक किसी सरकारी पद पर रहने और अगला चुनाव लड़ने पर प्रतिबंध लगाने के लिए दल बदल विरोधी कानून में संशोधन की मांग की है। सिब्बल ने ट्वीट कर कहा कि निर्वाचित सरकारों को सत्ता से बाहर करने के लिए भ्रष्ट तरीकों के वायरस के खिलाफ एंटीबॉडीज संविधान की दसवीं अनुसूची दल बदल विरोधी कानून के संशोधन में निहित है। सिब्बल ने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि टीके की जरूरत है। निर्वाचित सरकारों को गिराने के लिए भ्रष्ट तरीकों का वायरस दिल्ली में वुहान जैसे केंद्र के जरिए फैल गया है। उन्होंने कहा, इसके एंटीबॉडीज दसवीं अनुसूची के संशोधन में निहित हैं। सभी दल बदलुओं के पाँच साल तक किसी सरकारी पद पर रहने और अगला चुनाव लड़ने पर प्रतिबंध लगाया जाए। और वहीं फोन टैपिंग पर छिड़ी सियासत के बीच कांग्रेस विधायक राजेंद्र गुड़ा का कहना है कि संजय जैन करीब आठ महीने पहले उनसे मिलने आए थे। उसने वसुंधरा राजे और दूसरे नेता से मिलाने की बात कही थी। गुड़ा ने कहा कि संजय जैन की तरह दूसरे एजेंट भी सक्रिय थे, लेकिन अपनी कोशिशों में कामयाब नहीं हो पाए। विधायक ने कहा कि हमारे पास संख्या बल है, इसलिए बीजेपी फ्लोर टेस्ट की मांग नहीं कर रही है।
उस टाइम ये संजय जैन मेरे पास आया था और मुझे बीजेपी के नेताओं से मिलाना चाह रहा था।
और क्या मिलवा के क्या करना चाह रहा था? सरकार गिराना क्या क्या कह रहा था?
डील करी थी पेशकश रखी थी कुछ?
अब ये मिला के वो जो अब जो सारी चीजें सामने आ गई, ये इस, इसकी पटकथा लिख रहा था उसी टाइम से। यार अब सिग्नेचर तो अभी होते ही रहते हैं, अब अंदर बैठे हैं ना, मैं सौ से ऊपर ही बैठे हैं अभी अंदर। और बहुमत वाली बात नहीं होती तो अब तक ये पता नहीं ये फ्लोर टेस्ट की मांग ही करने लग जाते। इनको पता हमारे साथ बहुमत है, इसलिए ये बहुमत की मांग नहीं कर रहे हाउस के अंदर।
वहीं कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने आरोप लगाया है कि बीजेपी सरकार कोरोना वायरस के संक्रमण और इससे होने वाली मौत के आंकड़ों को लेकर झूठ बोल रही है।
राहुल ने ट्वीट करके कहा कि बीजेपी ने झूठ को संस्थागत रूप दिया है। पहला, कोविड 19 की टेस्ट संख्या कम करके और इससे हो रही मौतों की संख्या को कम बताकर। दूसरा, कि जीडीपी की गणना के लिए एक नया तरीका अपनाकर। वहीं तीसरा, चीनी घुसपैठ पर मीडिया को डरा धमकाकर। ये भ्रम जल्द ही टूटेगा और भारत को इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। बता दें कि राहुल गांधी ने ये ट्वीट वॉशिंगटन पोस्ट की उस रिपोर्ट पर किया है जिसमें अखबार ने भारत में कोरोना से हो रहे कम मौतों को रहस्यमय बताया है। अखबार ने लिखा कि भारत में अब कोरोना केस 10 लाख तक पहुँच गए हैं। इसके साथ ही भारत अमेरिका और ब्राजील के साथ उन देशों के क्लब में शामिल हो गया है जहाँ कोई नहीं जाना चाहता। वहीं चीनी सैनिकों की घुसपैठ को लेकर कांग्रेस ने एक बार फिर मोदी सरकार को घेरा है। कांग्रेस प्रवक्ता रणदीप सिंह सुरजेवाला ने कहा कि चीन ने नई जगहों पर भारतीय इलाकों पर कब्जा किया है। वहीं सैटेलाइट इमेजेस में ये साफ हो रहा है।
भारत की सरजमी पर चीनी कब्जे का दुस्साहस लगातार बना है। चीन डेपसांग प्लेन्स तथा पेंगोंग सो लेक इलाके में न केवल जबरन कब्जा बनाए है, बल्कि चीन के अतिरिक्त सैन्य निर्माण से साफ तौर पर खतरे का आभास है।
रणदीप सुरजेवाला ने कहा कि चीनी सैनिकों ने फिंगर फोर से आठ के बीच कब्जा कर रखा है। देपसांग और दौलत बेग ओल्डी में भी चीन निर्माण कर रहा है। उन्होंने केंद्र सरकार से पूछा कि आखिर भारतीय जमीन से कब्जा छुड़ाने की क्या रणनीति है? क्या मोदी सरकार ने मान लिया है कि अब कोई हल नहीं निकलेगा?
खेद की बात यह है कि मोदी सरकार व प्रधानमंत्री चीनी दुस्साहस और कब्जे को लेकर केवल मीडिया के माध्यम से भ्रम का जाल पैदा करने में लगे हैं, न कि निर्णायक तौर से पूर्वतया यथास्थिति यानी स्टेटस को एंटी बनाए रखने का दृढ़ निर्णय लेने के। मोदी सरकार द्वारा फैलाया गया भ्रम जाल न देश सेवा हो सकता और न ही राष्ट्रभक्ति।
वरिष्ठ कांग्रेस नेता आनंद शर्मा ने मोदी सरकार की विदेश नीति पर सवाल उठाए हैं और विदेश मंत्री एस जयशंकर से कई सवाल पूछे हैं। उन्होंने ट्वीट करके कहा कि विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने दिशाहीन विदेश नीति का बचाव किया है। बयानबाजी और ट्वीट से जमीनी हकीकत नहीं बदलती। पड़ोसी पहले भारत की विदेश नीति की प्राथमिकता रही है, लेकिन सरकार के मनमाने रवैये ने इसे पटरी से उतार दिया है। उन्होंने कहा कि भारत और नेपाल के बीच आपस में ऐतिहासिक विश्वास, मित्रता और पारस्परिक सम्मान का संबंध है, लेकिन वर्तमान तनाव राष्ट्रीय चिंता का विषय है। विदेश मंत्री इससे इनकार नहीं कर सकते हैं, लेकिन विफलताओं के लिए जवाब देना चाहिए। चलिए बुलेटिन में यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, आप बने रहिए हमारे साथ।
कैसे लॉकडाउन में कोई दिक्कत नहीं आई? अमूल ने और बाकी डेयरी सेक्टर ने किस तरह से संभव किया?
हम लोग लॉकडाउन में थे, पर हमारी गाय भैंसों के लिए कोई लॉकडाउन था, वो तो दिन भर दो बार दूध देती देती थी। अमूल 36 लाख किसानों से डेली दूध प्रोक्योर करती है, वो एक भी मिनट बंद नहीं हुई।
आपको नहीं लगता कि डेयरी किसानों को सीधे कोई पैकेज देना चाहिए था?
जहाँ पे ऑर्गेनाइज सेक्टर है, अगर उनको चार पाँच रुपए लीटर की सहायता मिल जाती है जो कि किसानों को पास ऑन करते, चाहे वो कोऑपरेटिव में चाहे प्राइवेट में, तो जो दूध का प्राइस वो मेंटेन रखा जाता।
आप जो दूध के किसान हैं उनका फ्यूचर क्या देख रहे हैं?
बहुत बढ़िया है। अभी देखिए, अगर पॉलिसी भारत सरकार की ठीक रहे जो अभी है, और थोड़ा दूध के किसान को भी एक कृषक के बराबर माना जाए।
देखिए हिंद किसान डायलॉग्स अमूल के एमडी आर एस सोढ़ी के साथ, सिर्फ स्वराज एक्सप्रेस पर।
स्ट्रीम कोई भी हो, बेस्ट करियर ऑप्शन के लिए है Bhabha university. Best faculty, world class infrastructure, scholarships, hitech labs, 27 acre of lush green campus, hostel facility. Admissions open for engineering, pharmacy, dental, computer application, management and agriculture.
Bhabha University at Hoshangabad Road, Bhopal. Call 91650 25500.
स्वागत आपका ब्रेक के बाद। अयोध्या में राम मंदिर के लिए भूमि पूजन 5 अगस्त को होगा। राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट की ओर से प्रधानमंत्री कार्यालय को 3 और 5 अगस्त की तारीख भेजी गई थी। पीएमओ ने 5 अगस्त को चुना है। खबरों के मुताबिक खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस भूमि पूजन में शिरकत कर सकते हैं। शनिवार को मंदिर ट्रस्ट की बैठक के बाद दो तारीखें तय की गई थी। सर्किट हाउस में हुई बैठक में चंपत राय के अलावा अपर मुख्य सचिव गृह अविनाश अवस्थी, कामेश्वर चौपाल, नृत्य गोपाल दास, गोविंद देवगिरी महाराज और दिनेंद्र दास समेत दूसरे ट्रस्टी मौजूद रहे। बढ़ते हैं आगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 5 अगस्त को अयोध्या में श्री राम मंदिर निर्माण के भूमि पूजन में शामिल हो सकते हैं। कोरोना महामारी के बीच भूमि पूजन को लेकर एनसीपी सुप्रीमो शरद पवार ने पीएम मोदी पर हमला बोला है। शरद पवार ने तंज कसते हुए कहा कि कुछ को लगता है राम मंदिर बनवाने से कोरोना भाग जाएगा। साथ ही शरद पवार ने मोदी सरकार को नसीहत देते हुए कहा कि लॉकडाउन से हुए आर्थिक नुकसान पर गौर करना चाहिए।
वहीं यूपी में कोरोना की लड़ाई को लेकर प्रियंका गांधी ने सरकार की मंशा पर सवाल खड़े किए हैं। कांग्रेस महासचिव ने ट्वीट के ज़रिए एक वीडियो भी शेयर किया है, जिसमें बरेली के एक अस्पताल की हकीकत दिख रही है। अस्पताल के कोविड वार्ड में छत से झरने की तरह पानी बह रहा है। साथ ही उन्होंने अखबारों की क्लिप भी साझा की है। प्रियंका गांधी ने लिखा कि सीएम साहब और उनके अधिकारियों ने बार बार पर्याप्त बेड होने और कोरोना से लड़ाई में सब कुछ सही होने का दावा किया है, लेकिन इन खबरों में लखनऊ का हाल देखकर ही समझ जाएँगे कि यूपी सरकार की नाकाफी तैयारियों, लचर व्यवस्था और कमजोरियों पर पर्दा डालने की नीति ने आज बुरा हाल कर दिया है। बरेली के अस्पताल का वीडियो साझा करते हुए उन्होंने लिखा कि मरीज परेशान है, स्वास्थ्यकर्मी परेशान है, लेकिन सरकार के मुखिया सदी का सबसे कमजोर वायरस जैसे बचकाना बयान देकर जवाबदेही से मुँह फेर रहे हैं। वहीं बरेली कोविड अस्पताल का हाल देखिए, कोविड वार्ड में झरना फूट पड़ा है। बढ़ते हैं आगे, मध्य प्रदेश के गुना में कीटनाशक चोरी के आरोप में दलित युवक की भीड़ ने की पिटाई। वहीं भीड़ ने पीड़ित के गमछे से फंदा बनाया और उसके गले में फंदा फंसाकर उसे घसीटते हुए ले गए। गले में फंदा डालकर घसीटते वक्त पीड़ित के सिर में चोट लगी है। घटना गुना के पुरानी गल्ला मंडी की है। युवक से मारपीट का वीडियो वायरल हो रहा है और इसी बीच पुलिस ने पीड़ित युवक पर ही चोरी की एफआईआर दर्ज की है। मध्य प्रदेश के गुना में दलित युवक की पिटाई को लेकर कांग्रेस ने शिवराज सरकार को घेरा है। कांग्रेस ने ट्वीट करके कहा, गुना में फिर एक दलित बना शिकार, गले में फंदा डालकर मंडी में घुमाया। कांग्रेस ने ज्योतिरादित्य सिंधिया से सवाल पूछा है कि सिंधिया जी के क्षेत्र गुना में दलित परिवार की बेरहमी से पिटाई और अब बच्चों की चीखों से देश स्तब्ध था और इसी बीच वहीं से फिर दलित प्रताड़ना की खबर विचलित करती है। सिंधिया जी समझौते में ये सब भी शामिल था क्या? वहीं मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने गुना मामले को लेकर शिवराज सरकार पर हमला बोला है। साथ ही चेतावनी दी है कि अगर किसान दंपति को इंसाफ नहीं मिला तो कांग्रेस पार्टी सड़क पर उतरेगी। पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने ट्वीट कर कहा कि जब से प्रदेश में भाजपा सरकार आई है, दलित आदिवासियों पर दमन की घटनाएँ निरंतर बढ़ती जा रही हैं। गुना में दलित किसान दंपति से मारपीट की घटना के बाद अब गुना में ही महुगड़ा निवासी धर्मेंद्र वाल्मीकि नाम के एक दलित युवक से सार्वजनिक रूप से बर्बर तरीके से पिटाई की घटना सामने आई है। वहीं अब सागर के ग्राम पंचायत बेली माफी के सरपंच पति श्री मनीराम गौड़, जो कि आदिवासी वर्ग से थे, के ट्रैक्टर को वन विभाग के अधिकारियों द्वारा पिछले दिनों जब्त किया गया था और ट्रैक्टर छोड़ने के बदले उनसे रिश्वत मांगी जा रही थी और इसके लिए उन्हें जमकर प्रताड़ित भी किया जा रहा था, जिसके सदमे में उनकी जान चली गई।
कमलनाथ ने आगे लिखा कि पूरे प्रदेश में शिवराज सरकार आते ही इस तरह की घटनाएँ प्रतिदिन सामने आ रही हैं। दलित, आदिवासी, गरीब, किसान पर दमन, उत्पीड़न की घटनाएँ प्रतिदिन सामने आ रही हैं। उन्होंने लिखा कि मैं सरकार से मांग करता हूँ कि गुना और सागर की घटनाओं के दोषियों पर तत्काल कड़ी से कड़ी कार्रवाई हो, पीड़ित परिवार की हर संभव मदद हो, अन्यथा कांग्रेस इस मामले में चुप नहीं बैठेगी। वहीं शिवराज सिंह चौहान के मंत्री की बदजुबानी सामने आई है। मध्य प्रदेश के सहकारिता मंत्री अरविंद भदौरिया ने पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह पर विवादित बयान दिया है। भदौरिया ने अपने बड़बोलेपन में सारी मर्यादा लांघ दी। वहीं उन्होंने भिंड बस स्टैंड के पास कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए अरविंद भदौरिया ने दिग्विजय सिंह पर आपत्तिजनक टिप्पणी की। दरअसल ज्योतिरादित्य सिंधिया ने शिवराज मंत्रिमंडल विस्तार के बाद कहा था कि टाइगर जिंदा है और उस पर दिग्विजय सिंह ने पलटवार करते हुए कहा था कि हम और माधवराव सिंधिया साथ में शेर का शिकार करते थे। भदौरिया ने दिग्विजय सिंह के उसी बयान पर पलटवार किया है। वहीं कांग्रेस ने अरविंद भदौरिया पर कार्रवाई की मांग की है। कांग्रेस नेताओं का कहना है कि अरविंद भदौरिया को सामान्य राजनीतिक शिष्टाचार भी नहीं पता है।
भारतीय जनता पार्टी प्रोपोगंडा में विश्वास रख रही है। अभद्र तरीके और अभद्र भाषाओं का उपयोग कर कांग्रेस पार्टी को लज्जित करने की कोशिश कर रही है। वर्चुअल रैली की नौटंकी कर रही है। वहीं कांग्रेस पार्टी एक्चुअल धरातल पर अपना काम कर रही है और हमें माननीय कमलनाथ जी की कुशल रणनीति और कौशल पर पूरा विश्वास है।
अब बात करते हैं छत्तीसगढ़ की, जहाँ मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र लिखकर उस अध्यादेश को वापस लेने की मांग की है, जिसमें किसानों को मंडियों के बाहर अपनी फसल बेचने की छूट दी गई है। मुख्यमंत्री ने पत्र में लिखा है कि भारत सरकार की तरफ से 5 जून को जारी किया गया ये अध्यादेश किसानों के हित में नहीं है। रोजगार के अवसरों को कम करने वाला और संघीय ढांचे की मान्य परंपराओं के विपरीत है। मुख्यमंत्री ने लिखा कि छत्तीसगढ़ कृषि प्रधान राज्य है, राज्य की अर्थव्यवस्था कृषि पर आधारित है और लगभग 70 फीसदी जनसंख्या कृषि गतिविधियों से जुड़ी हुई है और ऐसे में इस तरह के अध्यादेशों से प्रदेश को नुकसान होगा। वहीं सियाना में हिंसा और इंस्पेक्टर सुबोध के हत्या के आरोपी शिखर अग्रवाल को पार्टी में पद देने के मामले में अब बीजेपी बैकफुट पर है। शिखर अग्रवाल को प्रधानमंत्री जन कल्याणकारी योजना जागरूकता अभियान से हटा दिया गया है। बीजेपी नेताओं ने प्रेस नोट जारी कर इसकी जानकारी दी है। दरअसल बीजेपी ने शिखर अग्रवाल को प्रधानमंत्री जन कल्याणकारी योजना जागरूकता अभियान में महामंत्री बनाया था और इसे लेकर समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव और कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने ट्वीट किया था और उसके बाद सवाल उठने लगे तो अब बीजेपी ने फेस सेविंग के लिए शिखर अग्रवाल को पद से हटा दिया है।
वहीं पश्चिम बंगाल के उत्तरी दिनाजपुर में नाबालिग से गैंगरेप और हत्या के विरोध में लोगों ने जमकर उत्पात मचाया। प्रदर्शनकारियों ने पुलिस की तीन गाड़ियों को आग के हवाले कर दिया। गुस्साई भीड़ ने दो सरकारी बसों को भी फूंक डाला। पुलिस और प्रदर्शनकारियों के बीच हिंसक झड़प भी हुई। पुलिस ने लोगों को काबू में करने के लिए आँसू गैस के गोले भी छोड़े। इलाके में भारी पुलिस बल तैनात किया गया है। बढ़ते आगे, दंतेवाड़ा में नक्सलियों का बेरहम चेहरा सामने आया है। कटे कल्याण थाने के गाँव पर चेली पोरबंदर पारा में 10 से 15 नक्सलियों ने जमकर तांडव मचाया। नक्सलियों ने गाँव वालों की बेरहमी से पिटाई की और इतना ही नहीं, नक्सलियों ने महिलाओं को भी नहीं बख्शा। घायलों को दंतेवाड़ा के अस्पताल में भर्ती कराया गया है और माना जा रहा है कि नक्सली गाँव में अपने जनाधार को फिर से मजबूत करने के लिए डर का माहौल पैदा कर रहे हैं। जस्टिस यू यू ललित 20 जुलाई से सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम में शामिल हो जाएँगे। जस्टिस आर भानुमति के रिटायर्ड होने के बाद जस्टिस यू यू ललित को कॉलेजियम में जगह मिलेगी। सुप्रीम कोर्ट के पाँच सीनियर जजों का ये कॉलेजियम सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में न्यायाधीशों की नियुक्ति एवं हाई कोर्ट न्यायाधीशों के तबादले की सिफारिश करता है। सुप्रीम कोर्ट इस कॉलेजियम में शामिल होने मुख्य न्यायाधीश S A Bobde, justice N V Ramana, justice Arun Mishra, justice R F Nariman इस कॉलेजियम में शामिल है। वहीं हालाँकि जस्टिस अरुण मिश्रा 5 सितंबर 2020 को रिटायर्ड हो जाएँगे। बढ़ते आगे, सरकार ने एम्स के पैनल में कोरोना के इलाज के लिए कोवैक्सीन के मानव परीक्षण को मंजूरी दे दी है। इस वैक्सीन के परीक्षण में स्वेच्छा से शामिल होने के इच्छुक स्वस्थ लोगों का सोमवार से रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएगा और इस परीक्षण के लिए आईसीएमआर ने दिल्ली में एम्स समेत 12 संस्थानों का चयन किया है। पहले चरण में आपको बता दें, टीके का 375 लोगों पर परीक्षण किया जाएगा, जिनमें से अधिकतम 100 लोग एम्स से हो सकते हैं। जिन लोगों पर वैक्सीन का परीक्षण किया जाएगा उनकी उम्र 18 से 55 साल के बीच होगी। तो वहीं कोरोना संकट और लॉकडाउन के दौरान महज देश में पचपन फीसदी परिवारों को ही महज दो दिन का खाना मिल पाया है। ये सर्वे 1 अप्रैल से लेकर 15 मई तक किया गया है। वर्ल्ड विजन एशिया पैसिफिक द्वारा जारी आंकड़ों में कहा गया है कि 1 अप्रैल से लेकर 15 मई तक 24 राज्यों और दो केंद्र शासित प्रदेशों के 119 जिलों में पाँच हज़ार छह सौ अड़सठ परिवारों पर सर्वेक्षण किया गया, जिसमें ये बात सामने आई है कि कोविड 19 के चलते 60 प्रतिशत से अधिक लोगों की आजीविका पूरी तरह या गंभीर रूप से प्रभावित है। वहीं सर्वेक्षण के दौरान पाया गया कि लॉकडाउन की सबसे अधिक मार दिहाड़ी मजदूरों पर पड़ी और इसके चलते छीनी आजीविका ग्रामीण और शहरी गरीबों के लिए सबसे बड़ी चिंता बन गई है। अध्ययन में ये कहा गया है कि करीब सड़सठ फीसदी शहरी अभिभावक पिछले हफ्तों में काम छूट जाने या आय में कमी आने की बात कर रही है।
बढ़ते आगे, नेपाल की सत्तारूढ़ कम्युनिस्ट पार्टी ने अपनी स्थायी समिति की अहम बैठक एक बार फिर टाल दी है। बैठक को मंगलवार को सुबह 11 बजे तक के लिए टाल दिया गया है। ऐसा सातवीं बार हुआ है जब सत्तारूढ़ पार्टी ने अपनी स्थायी समिति की बैठक टाल दी है। सूत्रों के मुताबिक ओली और प्रचंड ने अपने बीच मतभेदों को दूर करने के लिए हाल के हफ्तों में कम से कम आठ बैठकें की, लेकिन प्रधानमंत्री की तरफ से एक व्यक्ति एक पद की शर्त मंजूर न होने के कारण बैठकों का कोई नतीजा नहीं निकल सका। और इसी बीच खबर है कि भारत नेपाल की सीमा पर नेपाल पुलिस ने फायरिंग की है। बिहार के किशनगंज बॉर्डर पर नेपाल पुलिस ने फायरिंग की है। इस फायरिंग में एक भारतीय शख्स जख्मी हो गया है। बढ़ते आगे, आफत की बारिश से पानी पानी हुआ हिंदुस्तान। देश की राजधानी दिल्ली से लेकर यूपी, बिहार और असम तक बारिश ने लोगों का जीना मुहाल कर दिया है। वहीं दिल्ली में बारिश की दस्तक के साथ ही हादसों की खबरें भी सामने आने लगी हैं। मिंटो रोड वाले ब्रिज के नीचे एक शख्स की पानी में डूबकर मौत हो गई। वहीं उत्तर प्रदेश की बात करें तो यहाँ नोएडा और अलीगढ़ समेत 15 जिलों में मूसलाधार बारिश हुई। बिहार से लेकर असम तक भारी बारिश और बाढ़ के कारण हाहाकार मचा है। नदियाँ उफान पर हैं और सैकड़ों गाँव और शहर जलमग्न हो चुके हैं। लोगों को बाढ़ की तबाही से बचाने के लिए एनडीआरएफ की टीमें तैनात की गई हैं। लाखों लोगों को बाढ़ के कारण अपना घर भी छोड़ना पड़ा है। वहीं केरल के कोची में बारिश की वजह से समुद्र का जल स्तर इतना बढ़ गया कि उसका पानी घर तक आ गया। समुद्र की तेज लहरों के इस वीडियो को लोग किनारों पर खड़े अपने मोबाइल में कैद करते दिखे। ये वीडियो कोची के एक तटीय गाँव चेल्लनम के रिहायशी इलाके का है। तस्वीरें आपके सामने हैं। तस्वीरों में साफ देखा जा रहा है कि समुद्र के तट से घरों की दूरी काफी है, लेकिन उसके बावजूद तेज लहरों की वजह से समुद्र का पानी घरों तक आसानी से पहुँच रहा है। रुख असम का करते हैं, जहाँ इन दिनों भीषण बाढ़ की चपेट में आ चुका है ये राज्य। सूबे के 33 में से 30 जिले ब्रह्मपुत्र नदी में आई बाढ़ से प्रभावित हैं। बारिश ने स्थिति और बिगाड़ दी है। आपको बता दें चार हजार सात सौ छियासठ गाँव बाढ़ में डूब चुके हैं। अड़तालीस दशमलव शून्य सात लाख से ज्यादा लोग बाढ़ से प्रभावित हो गए हैं। वहीं एक दशमलव दो आठ लोग से ज्यादा लोग अपना घर छोड़ चुके हैं। रिलीफ कैंप में रहने को ये लोग मजबूर हैं, जबकि बानवे लोगों की जान भी जा चुकी है। बाढ़ का कहर इंसानों के साथ साथ बेजुबान जानवरों पर भी पड़ा है। अब तक छियासठ जानवर अपनी जान गंवा चुके हैं। कुछ बेसुध हालत में काजीरंगा नेशनल पार्क से बाहर निकलकर सड़क पर पड़े हैं। वहीं पार्क का 80 प्रतिशत हिस्सा डूब गया है।
और वहीं बाढ़ के हालात को देखते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने असम के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल से बात की है। पीएम ने कहा कि असम सरकार को चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों से उबारने के लिए केंद्र सरकार कंधे से कंधा मिलाकर खड़ी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने केंद्र सरकार की ओर से असम को त्रासदी से उबारने के लिए हर संभव मदद देने का वादा किया है। असम में आई बाढ़ में जिन जिन लोगों की जान गई है, उन्हें केंद्र से दो दो लाख की आर्थिक सहायता दी जाएगी। चलिए इसी के साथ इस बुलेटिन में इतना ही। आप बने रहिए स्वराज एक्सप्रेस के साथ। नमस्कार।